जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास 10 की प्रश्नावली 12.3 की सवाल नंबर छठवां को हल करने वाले हैं। दोस्तों ये वाला इस चैप्टर का सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है और हो सकता है कि ये वाला बोर्ड एग्जाम में छः अंक में आ सकते हैं। और दोस्तों इस सवाल को मैं एकदम आसान तरीके से आपको समझाने वाला हूं ताकि आप एकदम आसानी से हल करके छः अंक प्राप्त कर सकें। दोस्तों यहाँ पे बोला है कि एक वृत्ताकार मेजपोश जिसकी त्रिज्या 32 सेंटीमीटर है में एक समबाहु त्रिभुज एबीसी छोड़ते हुए एक डिजाइन बना हुआ है, जैसा कि आकृति 12.24 में दिखाया गया है। इस डिजाइन का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। दोस्तों यहाँ एक ठो वृत्त है और इस वृत्त के अंदर एक ठो बना हुआ है समबाहु त्रिभुज। और दोस्तों यहाँ पूछा है ये जो त्रिभुज की किनारे किनारे ये वाला डिजाइन है, इस डिजाइन का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी कि इस वृत्त के अंदर इसको छोड़ करके, यानी कि समबाहु त्रिभुज को छोड़ करके जो बाकी के क्षेत्र हैं इसका क्षेत्रफल पूछा है। अब दोस्तों आपके दिमाग में एक बात आ रहा होगा, अगर आप इस वृत्त के क्षेत्रफल में से अगर इस त्रिभुज के क्षेत्रफल को घटा देंगे तो इस डिजाइन का क्षेत्रफल निकल जाएगा। लेकिन दोस्तों ये वाला है समबाहु त्रिभुज, क्या है? समबाहु त्रिभुज है। और दोस्तों आपको पता है कि समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र होता है करड़ी में three by four A square, यानी कि जो ए होता है भुजा होता है। अब दोस्तों इस त्रिभुज का सबसे मेन बात यह है कि इस त्रिभुज का भुजा पता ही नहीं है कितनी है। तो सबसे मेन बात यह होता है कि सबसे पहले आपको पता करना है कि इस त्रिभुज का भुजा कितना होगा। अब दोस्तों इसको पता करने के लिए यहाँ दे रखा है कि इस वृत्त का त्रिज्या 32 सेंटीमीटर है, यानी कि अगर मैं यहाँ से इसको कुछ इस प्रकार से यहाँ मिलाता हूँ केंद्र तक, तो आप कह सकते हैं कि ये वाला 32 सेंटीमीटर होगा। अब दोस्तों अगर इसको यहाँ मिलाता हूँ तो ये वाला भी 32 सेंटीमीटर ही होता है, ये आपको पता है। अब दोस्तों एक बात आपको और पता होगा, इस केंद्र से अगर हम इस जीवा के ऊपर लंब डालेंगे तो इस जीवा को ये वाला लंब बराबर दो भागों में बांट देगा। तो इस प्रकार से अगर हम इसे पता कर लें कि ये वाला कितना लंबा है, तो अगर इसका दुगना करेंगे तो ये वाला भुजा पता हो जाएगा। अब दोस्तों इसे पता कैसे करेंगे कि ये वाला कितनी लंबी है? यहाँ पे आप कह सकते हैं कि यहाँ पे ये वाला कर्ण हो गया और इसको मान लेते हैं एक्स, इसको मान लेंगे आधार। और दोस्तों आपको पता है कि समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक कोण होती है 60 अंश का, तो इस प्रकार से ये वाला हो जाएगा 30 अंश का।
अब दोस्तों इस प्रकार से आपको कर्ण और आधार पता हो गया। तो एक काम करते हैं कि आपको पता है कि आधार बटे कर्ण को बोलते हैं कास थीटा। क्या बोलते हैं? कास थीटा। तो यहाँ पे अगर आप चाहें तो आप नाम भी रख सकते हैं, यानी कि ओ रख लेता हूँ, ए बी सी डी, आपका जो मर्जी करे आप रख सकते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर आधार बटे कर्ण मानेंगे तो आधार कितना हो जाएगा, यहाँ पे आधार हो जाएगा x और यहाँ पे कर्ण है बत्तीस, और आपको पता है कि आधार बटा कर्ण को बोलते हैं कास थीटा। क्या बोलते हैं? कास थीटा। तो यहाँ पे थीटा का मान हो गया तीस अंश, तो यहाँ पे रख लेता हूँ। अब दोस्तों इतना करने के बाद क्या करेंगे ना कि एक्स बट्टा बत्तीस बराबर कास तीस अंश का मान होता है करड़ी में थ्री बाई टू। अब क्या करेंगे, एक्स बराबर लिखेंगे करड़ी में थ्री बाई टू गुणा में बत्तीस, क्योंकि इधर है बट्टा में, अगर आप इसको लाएंगे इधर तो हो जाएगा गुणा में। इस प्रकार से जब काटेंगे तो हो जाएगा सोलह, यानी कि एक्स का मान हो जाएगा सोलह करड़ी में थ्री सेंटीमीटर। अब दोस्तों यहाँ पे हमने x केवल यहाँ से यहाँ तक को ही माना है, लेकिन दोस्तों अगर यहाँ से यहाँ तक की दूरी पता हो गई तो अगर इसी का दुगना करेंगे तो ये पूरा पता हो जाएगा। तो एक काम करते हैं कि लिखते हैं कि AC बराबर, AC का मतलब ये है कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी बराबर क्या हो जाएगा, two into A B, two into A B, यानी कि ए बी में अगर दो से गुणा कराएंगे, दो से गुणा करने का मतलब है कि अगर इसका दुगना करेंगे तो ये पूरा पता हो जाएगा, क्योंकि इस पूरे का आधा था ये वाला। अब दोस्तों ए सी बराबर हो जाएगा दो गुणा में यहाँ पे सोलह करड़ी में थ्री है, तो इस प्रकार से हो जाएगा सोलह दूनी बत्तीस करड़ी में थ्री सेंटीमीटर। यानी कि यहाँ पर जो ए सी है, ए सी क्या है, इस समबाहु त्रिभुज का भुजा है। तो इस प्रकार से आप कह सकते हैं कि इस समबाहु त्रिभुज के एक ठो भुजा मिल गया बत्तीस करड़ी में तीन। अब दोस्तों यहाँ से अब आप आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि मैंने बोला कि अगर आप इस डिजाइन का क्षेत्रफल निकालना चाहते हैं तो एक काम कीजिए कि वृत्त के क्षेत्रफल में से अगर आप इस समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल घटाते हैं तो आपका सिंपली आंसर हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि डिजाइन का क्षेत्रफल, डिजाइन का क्षेत्रफल बराबर क्या होगी, वृत्त के क्षेत्रफल, और वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर। तो वृत्त के क्षेत्रफल में से घटाएंगे समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल, और यहाँ पे समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र होता है करड़ी में three by four A square.
अब दोस्तों यहाँ पे पाई का मान रखेंगे बाईस बट्टा सात और यहाँ पे जो त्रिभुज की त्रिज्या है कितनी है, बत्तीस है। तो इस प्रकार से स्क्वायर का मतलब होता है कि यहाँ पर दो बार बत्तीस बत्तीस लिख सकते हैं। और दोस्तों माइनस में करड़ी में थ्री बाई फोर और यहाँ पे तो इससे दो बार लिख लेते हैं गुणा में बत्तीस करड़ी में थ्री, इस प्रकार से। अब दोस्तों यहाँ पे बाईस बट्टा सात लिखता हूँ और गुणा में जब बत्तीस गुणा करेगा बत्तीस से तो होता है दस सौ चौबीस और माइनस में करड़ी में थ्री बाई फोर। और दोस्तों आपको पता होगा कि ये करड़ी वाला करड़ी से गुणा करेगा तो कुल मिला करके एक ठो तीन हो जाएगा और यहाँ पे बत्तीस गुणा बत्तीस होगा तो यहाँ पर हो जाएगा दस सौ चौबीस। यानी कि बहुत सिंपल है, सीधी सी बात है कि जो बाहर है बाहर वाले से गुणा करता है और करड़ी के अंदर वाला करड़ी के अंदर से ही गुणा करता है। तो आपको पता है कि अगर कोई भी करड़ी वाला संख्या अगर अपने ही संख्या में गुणा करता है तो उसका करड़ी खत्म हो जाता है। तो इस प्रकार से जब तीन गुणा करेगा तीन में तो कुल मिलाकर होता है तीन, यानी करड़ी केवल खत्म हो जाता है। तो इस प्रकार से इन दोनों करड़ी में तीन का एक ठो तीन लिख लिया और जब बत्तीस गुणा करेगा बत्तीस से तो हो जाएगा दस सौ चौबीस। अब दोस्तों इस प्रकार से हो जाएगा बत्तीस बट्टे सात गुणा में दस सौ चौबीस माइनस, यहाँ दोस्तों चार से कट रहा है तो काट सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चार दूना आठ, दो बचेगा हो जाएगी बाईस, चार पच्चे बीस, दो बच्चे की हो जाए चौबीस, चार छः चौबीस। तो इस प्रकार से करड़ी में तीन गुणा तीन गुणा दो सौ छप्पन। अब दोस्तों यहाँ पे काम करते हैं कि बत्तीस का गुणा कर लेते हैं किसमें, दस सौ चौबीस में, तो आपका आएगा बाईस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस और ये वाला बट्टा में सात। और दोस्तों तीन छः अठारह के आठ हासिल एक, तीन पच्चे पंद्रह एक सोलह और तीन दूना छः एक सात और ये वाला करड़ी में तीन अपने स्थान पे। तो इस प्रकार से इस सवाल का आंसर हो गया बाईस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस बट्टा में सेवन माइनस सात सौ अड़सठ और करड़ी में तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वाला सवाल एकदम आसान तरीका से समझ में आ चुकी है। अगर समझ आई हो तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए।